स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल TECHNICAL TIPS में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने मदरबोर्ड में RAM कैसे फंसा सकते हैं। देखिए दोस्तों, हमारे पास एक मदरबोर्ड है, हम इसमें RAM लगाएंगे। सो दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये हमारा जो स्लॉट बना हुआ है, सारे मदरबोर्ड में आपको दो RAM के स्लॉट दिख जाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब हम क्या करते हैं, RAM लेते हैं। ये हमारे पास एक RAM है डी डी आर वन का। सबसे पहले दोस्तों हमें ये देखना पड़ेगा, इसमें एक ये नॉच बनी रहती है। देखो ये जो कटिंग बनी रहती है इसे हम नॉच कहते हैं। तो इस नॉच को मदरबोर्ड में जो स्लॉट है इस नॉच में मिलाना होता है। तो दोस्तों हम देख लेते हैं किस तरीके से हम ये नॉच को ऐसे रखते हैं। ये हमने नॉच से नॉच को मिलाया और थोड़ा सा प्रेस करते हैं दोस्तों। ये देखिए, जैसे ही हमने इसे प्रेस किया, ये जो लॉक जो बने हुए हैं ये लॉक ऑटोमेटिक लग जाते हैं। चलिए दोस्तों एक स्लॉट और खाली है, हम इसमें भी एक RAM लगाते हैं। ये हमारे पास एक और RAM है, हम फिर से इसे इसी तरीके से इंस्टॉल करते हैं। ये हमने RAM को फंसाया और इसे हल्का सा प्रेस करते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये लॉक हमें लगाने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिक ही लग जाता है। दोस्तों हम इसे निकालेंगे कैसे? निकालने का बहुत आसान तरीका है। ये जो लॉक है राइट साइड, इसे हम बस समय ये करना है और इस साइड भी ये दो जो लॉक है, ये देखिए दोस्तों, जैसे ही हमने ये किया ये RAM फिर से निकल आया। तो दोस्तों बहुत ही आसान है अपने मदरबोर्ड में RAM को लगाना और निकालना, जिससे हम अपने मदरबोर्ड की स्पीड बढ़ा सकते हैं दोस्तों। तो इस तरीके से हम अपने मदरबोर्ड में RAM लगा सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे ही रोचक वीडियो देखने के लिए बने रहिए हमारे चैनल TECHNICAL TIPS में। धन्यवाद।